बीशन कर्मी में एर कंडिशनर की ठंटी हवा में काफी रहात देती है इसे में दोस्तों अगर आप इस समर सिसर में अपने लिए एक बास्ट कुलिंग एफिशेंट और पावर एफिशेंट एर कंडिशनर परचेस करना चाहते हैं अपने मीडियम साइज रूम के लिए तो दोस्तों आज का ये वीडियो केवल और केवल आप ही के लिए है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तौफ फ़ाइब बास्ट वंपंट फ़ाइटन फ़ाइटन फ़ाइटस के बारे में इंफूमिशन देने से बाल है दोस्तों अगर आप पहली बार अपने ले कोई AC करेदना चाहते हैं और आप confused हैं कि आखिर आपको अपने room size के साफ से कितने ton का AC खरीदना चाहिए जिससे कि 1 ton, 1.5 ton या फिर 2 ton एर कंडिशनर में जो star rating आती है जिससे कि 3 star, 4 star या फिर 5 star तो आपको कितने rating का AC अपने लिए खरीदना चाहिए जिससे कि दोस्तों एक अच्छी cooling के साथ एर कंडिशनर आपको अच्छी कासी power saving भी provide करें एर कंडिशनर करें तो कौन सा करें inverter या फिर एक non inverter तो दोस्तों इस topic के ओपर आपको हमारे channel पर एक detail वीडियो मिलेगा जो कि complete AC buying guide वीडियो है एर कंडिशनर्स खरीदने से पाले आपको ये वीडियो एक बार जरूर देखना चाहिए जिससे कि आपके सारे doubts clear हो जाए और आप अपने लिए एक best AC purchase कर पाएं दोस्तों इस वीडियो को link आपको description box में मल जाएगी best of 5 एर कंडिशनर्स में हमने यहाँ पर देखने को मल जाती है जिससे कि आपको इन सभी ACS में 32 refrigerant gas मिलेगी जो कि green gas है और cooling के मामले में काफी efficient है वहीं दोस्तों cooling coils और condenser coils में इन पांचों ही brand ने 100% copper का use किया है साथ दोस्तों core reason से protection के लिए यहाँ पर आपको coating भी देखने को मिल जाती है वहीं compressor की बात करें तो सभी air conditioners में आपको inverter compressor मिलता है जो कि दोस्तों आपको अच्छी power saving के साथ decent cooling प्रोवाइड करता है इन सभी air conditioners में आपको stabilizer free operation का feature मिलेगा जिसकी voltage range अभी आप वीडियो के screen पर check out कर सकता है इस voltage range का ये मतलब है कि अगर आप के रिये में इसे बीच में power fluctuate होता है तो ऐसे में आपको अलग से कोई भी stabilizer इन AC के साथ लगाने की जरुवत नहीं है लेकिन दोस्तों अगर आप power fluctuation के बारे में बिल्कुल भी short नहीं है तो दोस्तों इसे में आपको एक individual stabilizer इन AC के साथ जरूर लगाना ही चाहिए और दोस्तों best stabilizers के उपर भी आपको हमारे चैनल पर detail video मिलेगा उस video के link में आपको description box में provide कर दूँगा उस video को देखकर आप अपने इन AC के लिए एक best stabilizer purchase कर सकते हैं जिससे कि आपको पता है कि दोस्तों ये सभी air conditioner आपको 5 star rating के साथ मिलेंगे जिसके ICR value अभी आप वीडियो के screen पर check out कर सकते हैं साथ दोस्तों power consumption के details भी check out कर सकते हैं और ये सभी air conditioner दोस्तों up to 180 square feet तक एक proper air sealed room के लिए बहुत थी अच्छी choice है इवन दोस्तों जो डाइकिन का air conditioner है उसे आप up to 190 square feet तक के area में भी use कर सकते हैं वहीं दोस्तों अगर आपका जो room है वो proper air sealed नहीं है room की च्छत या दिवारों के ओपर direct sunlight फॉल होती है तो ऐसे में दोस्तों ये सभी air conditioner up to 150 square feet तक के area में भी पहुत अच्छी decent cooling आपको provide करेंगे top 5 best 1.5 फाइटन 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 इंवर्टर स्प्रेटर केंडिशनर इन इंडिया 2024 में नमबर 5 पर है Hevels Lloyd की उर सेने वाला ये 1.5 फाइटन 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 इंवर्टर स्प्रेटर केंडिशनर इस model में आपको 500 फाइटन की cooling capacity मिलती है और actual run के साब से ये model आपको 1.4 फाइटन का मिल जाता है इस AC में आपको 11.5 kg का indoor unit मिलेगा और 29.8 kg का outdoor unit मिलेगा वही noise level आपको 40 decibel का मिल जाता है ये AC दोस्तों 5 in 1 convertible cooling moods के साथ आता है जिसमें आप AC को 100% capacity के इलावा कम capacity में यूज़ कर सकता है साथ दोस्तों आपको AI mode का feature मिल जाता है जो कि room के temperature को sense करते हुए cooling को manage करता है इस model में आपको low gas detection का feature भी मिलेगा सबोस्तों अगर आपके AC में gas later कोई बीशू है तो E5 का error AC के display पर show होगा इस model में आपको smart 4-way swing का feature मिल जाता है यनि कि आपको left and right and up and down चारो दिशाओं में air delivery, air conditioner के indoor unit से मिलेगी जिससे कि आपका room fast कुल होगा वहीं दोस्तों air filtration में आपको anti-violet filter और PM 2.5 filter मिल जाता है जो कि आपको dust free pure air provide करता है साथ दोस्तों आपको clean filter indication का feature भे मिल जाता है सबोस्तों AC के filter अगर गंदे हो गए है तो AC दोस्तों indoor unit के display पर CL का error शो करेगा warranty की बात करें तो एक साल की overall product पर warranty बिलेगी 5 साल की PCB और 10 साल की compressor पर दोस्तों हो सकता है कि जो product link में आपको provide करूँ अगर आप इस AC को अपने लिए खरीदना चाहते है तो दोस्तों फिलाल AC करन price है जिसके best buying link दे है मेरे आपको description box में दोस्तों आप बात करते हैं इस AC के pros and cons की तो दोस्तों कमी इस model में आपको ये देखने को मिलेगी कि जो cooling coils हैं उसको clean करने के लिए आपको कोई भी अलाक से dedicated feature नहीं मिलता वहीं दोस्तों initial time पर जब भी आप AC कौन करता है तब AC थोड़ा सा noise ज़ादा करता है वहीं फायद हो कि अगर मैं बात करूँ तो एक कम budget में आपको 5 star rating का ये air conditioner देखने को मिल जाता है जो कि cooling efficient है और power efficient भी है साथ ही दोस्तों वो सारे required आपको इस AC के अंदर देखने को मिलेंगे जो कि एक normal inverter AC के अंदर होना चाहिए top 5 best 1.5 तर फाइस्टार inverter speeder conditioner in India 2024 में नमबर 4 पर है blue star की उरसे आने वाला ये 1.5 तर फाइस्टार inverter speeder conditioner जिसमें आपको 5 air watt की यहाँ पर 100% cooling capacity मिलेगी यहने कि actual ton के इसाफ से यह AC आपको 1.42 ton का मिल जाएगा इस AC में आपको 12 kg का यहाँ पर heavy indoor unit मिलता है और 28.6 kg का outdoor unit मिल जाता है वही noise level इस model के अंदर आपको 49 dB का यहाँ पर maximum मिलेगा दोस्तों यह air conditioner आपको 5 in 1 convertible cooling goods के साथ मिलेगा जिसमें 100% capacity के अलावा AC को आप कम capacity में यूज कर सकता है और अगर आपको जादा cooling की requirement है तो AC से आप जादा capacity में भी cooling ले सकता है दोस्तों यह air conditioner एक smart wifi enable air conditioner है जिसका पूरा control आप अपने mobile पर ले सकता है और इसके लिए दोस्तों आपको blue star की application को अपने mobile पर install करना होगा साथ यह आपको Amazon Alexa और Google Voice Assistant का support भी मिल जाता है इस model में दोस्तों आपको energy saver eco mood का feature भी मिलता है जोकि काफी बढ़िया है और दोस्तों यह model आपको 4 way swing feature के साथ मिल जाता है एर filtration में दोस्तों इस model में आपको dust filter मिल जाएंगे वहीं दोस्तों warranty की बात करें तो normally blue star air conditioner आपको 1 साल की और और प्रड़क पर warranty प्रोवेड करता है 5 साल की PCB और 10 साल की compressor पर लेकिन अगर आप 30 अप्रेल से पहले पहले अगर इस PC को buy करता है तो blue star की और से आपको 80 महीने की यहाँ पर ओर और प्रड़क पर warranty मिलेगी अगर आप इस AC को अपने लिए फर्टिस करना चाहता है तो फिलाल इसकी करन पाईस है 44,490 रुपए जिसके best buying link मिलेगी आपको description box में अब बात करते हैं इस air conditioner के pros and cons की तो दोस्तों इस model में कमी है कि आपको यहाँ पर noise level थोड़ा सा ज़ादा देखने को मलता है वहीं दोस्तों जो indoor unit है उसकी cooling calls को clean करने के लिए इस model में कोई भी dedicated feature आपको नहीं मिलता वहीं दोस्तों अगर मैं फायदों की बात करूँ तो यह cooling efficient और power efficient air conditioner है जो कि आपको सारे required feature प्रोवाइड करता है और most important दोस्तों इस AC की cooling काफी शांदार आपको देखने को मिल जाती है टॉप 5 best 1.5 तन 5 star inverter speed air conditioner in India 2024 में नमबर 3 पर है डाइकीन की ओर सेने वाला यह 1.5 तन 5 star inverter speed air conditioner जिसमें आपको 100% cooling capacity 5,280 watt की मिलेगी यानि की actual 10 की साबसी भी दोस्तों यह AC आपको 1.5 तन का ही मिलेगा इस model में आपको 11 kg का indoor unit मिल जाता है वहीं आपको 32.5 kg यहाँ पर heavy outdoor unit देखने को मिलता है वही noise level आपको 38 dB का मिल जाएगा इस AC के indoor unit में आपको triple display मिलता है जहाँ पर आप power consumption का percentage चेक कर सकते हैं room temperature कितना है वो चेक कर सकते हैं और दोस्तों मान की चलें के AC में अगर कोई भी दिक्कत या issue रहता है तो auto error code भी triple display पर ही show होता है इस model में दोस्तों indoor unit की cooling also clean करने के लिए आपको यहाँ पर due clean technology का feature मिल जाएगा और fast cooling के लिए यहाँ पर आपको power chill operation का feature मिलेगा इसके लाबा power saving के लिए आपको इकोनो mode का feature मिल जाता है इस model के indoor unit में दोस्तों आपको power airflow 12 flush मिलता है और दोस्तों 3D airflow भी मिलता है warranty की बात करें तो दोस्तों डाइकिन की उस से एक साल की और और प्रड़क पर warranty मिलेगी पांच साल की PCB और तस साल की compressor पर अगर आप इस AC को अपने लिए खरीदना चाहता है तो फिलाल इस एकरन पाई से 45,590 रुपए जिसके best buying link दी है मैं आपको description box में अब बात करता है इस AC के pros and cons की तो दोस्तों कमी केवल इतनी है कि आपको यहाँ पर convertible cooling mode की feature नहीं मिलता है यानि कि आप AC को 100% capacity के लावा कम capacity में set करके run नहीं कर सकता है लेकिन अच्छी बात है कि आप AC से ज़ादा capacity में cooling ले सकता है क्योंकि आपको यहाँ पर power chill operation का feature मिल जाता है वहीं दोस्तों फायदों के अगर मैं बात करूँ तो यह AC दोस्तों एक cooling efficient air conditioner है और एक power efficient air conditioner है क्योंकि इसमें आपको 5.20 की IC air value मिलती है और दोस्तों most important आपको true cooling capacity जो है वो डाइकीन उफर करता है जो कि इस AC का best part है और इस AC के अंदर दोस्तों convertible cooling moods को छोड़कर सारे required feature आपको देखने को मिल जाएंगे और एक और वज़ा है दोस्तों हुई है कि डाइकीन globally number one brand है तो इसे में यह AC एक बहुत अच्छी choice बन जाता है टॉप 5 best 1.5 फाइटन फाइस्टार inverter speed air conditioner in India 2024 में नमबर टू पर है पैना सोने क्योर सेने वाला यह 1.5 फाइटन फाइस्टार inverter speed air conditioner जिसमें आपको 51 100 वाट के यहां पर 100% cooling capacity मिलती है और एक चोड़न के साब से यह AC आपको 1.4 फाइटन का मिल जाता है इस AC में आपको 12 kg इंडूर यूनिट मिलेगा और 25 kg आपको आपको आउट्डूर यूनिट मिलेगा वही noise level आपको 39 dB का मिल जाता है यह air conditioner एक wifi enabled smart air conditioner है जिसका पूरा control आप अपने mobile पर ले सकता है और इसके लिए दोस्तों Panasonic की मेरे एप को आपको अपने mobile पर install करना होगा दोस्तों यह इंडिया का first matter enabled air conditioner भी है दोस्तों अभी जितने भी IoT appliances है चाहे वो fan हो, refrigerator हो या फिर एक air conditioner हो उनको इस्तमाल करने के लिए आपको अलग-अलग brand की application को इस्तमाल करना होता है लेकिन कर दिया है, साथ ही दोस्तों आपको low gas detection का feature भी इस model कंदर देखने को मल जाएगा, 4-way swing का feature मिलता है और यह air conditioner 7-in-1 convertible cooling modes के साथ आता है जिसमें आप इसी से कम capacity और जारा capacity दोनों में ही cooling ले सकता है, साथ ही आपको additional AI mode का feature मिल जाता है, जो कि room के temperature को sense करते हुए cooling को manage करता ह इस AC का best party है कि दोस्तों आपको यहाँ पर outdoor unit eco tough मिलता है, जो कि हर weather condition के साथ से design किया गया है और outdoor unit के ओपर दोस्तों आपको specify 5 साल की और प्रड़क पर panasonic warranty भी provide करता है, वही air filtration मिल दोस्तों आपको PM 0.1 filter मिल जाएगा, जो कि dust or free pure air आपको provide करेगा, warranty की बात करें, तो 1 साल की और प्रड़क पर warranty मिलेगी, 5 साल की PCB, 5 साल की outdoor unit और 10 साल की compressor पर, और अगर आप इस AC को अपने लिए खरीदना चाहता है, तो दोस्तों फिलाल इसकी current price है, 45490 रुपए, जिसके past buying link दे है मैं आपको description box में, अब बात करते हैं इस air conditioner के pros and cons की, जो दोस्तों इस model में कमी के इतनी है, कि compare to other air conditioner model के मुगाबले, आपको outdoor newt यहाँ पर थोड़ा सा चूटा ही देखने को मलता है, मैं फायद हो कि अगर मैं बात करूँ, तो ये AC क्लिंग efficient और power efficient air conditioner है, और दोस्तों इस AC के अंदर एक अच्छा air filtration आपको देखने को मलता है, और ये इंडिया का first matter enable air conditioner है, और एक और वज़ा है कि दोस्तों, जैपान में ये एक number one air conditioner brand है, तो एक और वज़ा बन जाती है इस AC को अपने ले पर्टिस करने की, टाप 5 best 1.5 ton 5 star inverter spreader conditioner in India 2024 में number one पर है, LG की और सेने वाला ये 1.5 ton 5 star inverter spreader conditioner जिसमें आपको 5000 watt की यहाँ पर 100% cooling capacity मिलती है, और actual turn के साब सी य इस AC आपको 1.42 ton का मिल जाता है, इस AC में आपको 11 kg का indoor unit मिलेगा और 30 kg का आपको यहाँ पर outdoor unit मिल जाता है, वही noise level आपको इस AC में 31 decibel का मिलेगा, दोस्तों ये air conditioner एक wifi enabled smart air conditioner है, जिसमें पूरा control आप AC का अपने mobile पर ले सकता है, और इसके लिए दोस्तों LG के thank you app को आपको mobile पर install करना होता है, दोस्तों ये air conditioner AI convertible 6-in-1 cooling modes के साथ आता है, जिसमें दोस्तों AC को 100% capacity के लावा आप कम capacity भी यूज़ कर सकता है, और 5 वा mode मिलता है, आपको AI mode जो की room के temperature को sense करते हुए cooling को manage करता है, वहीं दोस्तों अगर आपको ज़्यादा capacity में cooling चाहिए, तो ACC को auto clean का feature भी मिल जाता है, air filtration में आपको HD filter with antivirus production मिलेगा, जो की दोस्तों आपको healthy और fresh air provide करेगा, वारंटी की बात करें तो दोस्तों LG की और से आपको 1 साल की overall product पर वारंटी मिलेगी, 5 साल की PCB और 10 साल की compressor पर, और अगर आप इस AC को अपने लिए खरीदना चाहते हैं, तो द इस cost में, यानि की इस budget segment में, वो थोड़ी से कम देखने को मलती है, लेकिन best part क्या है, वो यह है कि maximum cooling capacity इस model में आपको 500 watt तक की देखने को मिल जाती है, जो की काफी अची बात है, वहीं दोस्तों मैं frido की अगर बात करो, तो यह AC एक cooling efficient air conditioner है, और power efficient air conditioner भी है, क्योंकि इसमें मिलता है, तो दोस्तों यह रही complete information top 5 best 1.5 and 5 star inverter speed air conditioner in India 2024 के बारे में, जहां आपने हर एक ब्राइंड के एक एक air conditioner के features and technologies के बारे में, आपको complete information दी है, साथ यह आपको pros and cons भी बताया है, जिससे कि मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको काफी आज़ा नहीं होगी अपने लिएक best bank information लेने में, तो अगर आपको हमारा यह वीडियो जड़ा सा भी अच्छा लागा हो, तो प्लीज इस वीडियो को जड़ा सुदा लाइक कीजिए, और अपने family, friends member के साथ इस वीडियो को share करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और अगर आपकी कुछ सवाल है, तो please comment ज़रूर कर झाल